रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin अब 2036 तक रूस के राष्ट्रपति रहेंगे। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। इसे लेकर पिछले कुछ दिनों से रूस में वोटिंग हो रही थी। वोटिंग संविधान में संशोधन के लिए हो रही थी। संविधान में कुछ नियम परिवर्तित होने के बाद इसकी कॉपियों को मार्केट में दुकान पर पहुंचा दिया गया था और राष्ट्रपति ने जनता से मत मांगा था, जिसको लेकर वोटिंग चल रही थी और वोटिंग में Putin को जीत मिली है। इसके साथ ही Putin के लंबे समय तक राष्ट्रपति बने रहने का रास्ता साफ हो गया है। अब संविधान संशोधन कानून के जरिए Putin का वर्तमान कार्यकाल समाप्त होने के बाद उन्हें छः छः साल के दो अतिरिक्त कार्यकाल के लिए राष्ट्रपति पद मिलना तय है। कोरोना वायरस महामारी की वजह से वोटिंग स्लो भी हुई, बूथ पर लोगों की भीड़ नहीं लगाई गई, पूरी वोटिंग एक हफ्ते में हो पाई। संविधान में किए गए संशोधनों के लिए जनता को विश्वास में लेने के वास्ते Putin ने बड़े स्तर पर अभियान छेड़ा था। पीएम नरेंद्र मोदी ने व्लादिमीर Putin को फोन कर बधाई दी है। Putin ने भी पीएम को बधाई के लिए शुक्रिया कहा है। पीएम मोदी ने द्वितीय विश्व युद्ध जीतने की 75वीं वर्षगांठ के लिए भी Putin को बधाई दी। इस पर Putin ने कहा कि दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय संबंध और बेहतर होंगे। उन्होंने पीएम मोदी को शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि हमें उम्मीद है कि दोनों देशों के बीच रिश्ते और बेहतर तरीके से आगे बढ़ेंगे। पीएम मोदी ने कहा कि द्विपक्षीय वार्षिक सम्मेलन भारत में होगा और वो Putin का स्वागत करने के लिए तैयार हैं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.